Hello students, welcome to Dream Classes. आज आपका CHMISTRY का थर्ड लाइव टेस्ट शुरू होने वाला है। आप लोग जल्दी से लाइव आ जाइए। और चूँकि अब क्या है ना कि हमारे प्रकार से है, देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इस प्रकार से दिया गया है। कहता है NaCl की संरचना होती है। ऑप्शन ए जो है पिंड केंद्रित, बी जो है फलक केंद्रित, सी जो है चतुष्कोणीय और डी जो है सरल घनाकार। ये आपका क्वेश्चन जो है आपका सॉलिड स्टेट चैप्टर से लिया गया है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है। जैसे कि ऑप्शन में आपके सामने ये भी लिखा हुआ है कि पहला ऑप्शन है बॉडी सेंटर्ड, बी है फेस सेंटर्ड और सी जो है टेट्रागोनल और डी जो है सिंपल क्यूबिक। आप लोग का सॉल्यूशन बताना है, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। मैं इस क्वेश्चन में आप लोग का वेट करना चाहूँगा, क्योंकि बच्चे अब धीरे धीरे लाइव आना शुरू हो रहे हैं। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताइए। बहुत सारे बच्चे का आंसर आना शुरू हो गया है। ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का आंसर जो है ऑप्शन नंबर आपका कोई ए के साथ जा रहे हैं, कोई बी के साथ जा रहे हैं और बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का आंसर जो है बी के साथ जा रहे हैं। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ऑप्शन नंबर बी होगा। ऑप्शन नंबर बी जो होगा ये इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि हिंदी में बोले तो फलक केंद्रित और इंग्लिश में बोले तो फेस सेंटर्ड इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन होगा। चलिए हम दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो आपके स्क्रीन पे लिखा हुआ है। कहता है घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या होती है, यानी कहता है in body centred cubic crystal structure coordinate number of atom is. आपका ऑप्शन ए जो है आपका दिया हुआ है फोर, बी दिया हुआ है एट, सी दिया हुआ है नाइन और डी दिया हुआ है ट्वेल्व। और इस क्वेश्चन का आप लोग को सॉल्यूशन बतानी है। जरा मैं क्वेश्चन फिर से एक बार दोहरा देता हूँ। कहता है घनाकार संरचना में यानी कि बॉडी सेंट्रेड में पिंड केंद्रित परमाणुओं की समन्वय संख्या यानी कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगी एटम की, ये आपको बताने हैं। ऑप्शन ए जो है आपका फोर दिया हुआ है, बी है एट, सी नाइन दिया हुआ है, डी आपका ट्वेल्व दिया हुआ है। तो ज़रा बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। चलिए मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे का सॉल्यूशन आना शुरू हो गया है। बहुत सारे इस बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर जो है बीस ऑप्शन स्टार्ट किए हैं और दो चार बच्चे जो हैं इसका आंसर जो है ए भी कर रहे हैं और बहुत सारे बच्चे जो है, कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि एट होगा। घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणुओं की समन्वय संख्या एट होती है। चलिए हम तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या क्या होती है? Number of basic types of crystals are, option A है चार, बी है सेवन, सी है फोर्टीन और डी है एट। और ये ऑप्शन आपके सामने है, ज़रा बताइए इस क्वेश्चन में मैं वेट करना चाहूँगा। कहता है the number of basic types of crystals are, मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या क्या होती है? आप लोग जरा इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताएं हमें। तो चलिए, बहुत सारे बच्चे लोग का ऑप्शन आना शुरू हो गया है। कुछ बच्चे इस क्वेश्चन का स्टार्ट ए से कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ कुछ बच्चे जो है बी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी कर रहे हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे यानी कि ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं। तो मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो है ऑप्शन नंबर बी ही करना चाहूँगा कि मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या जो होती है वो सेवन होती है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले पड़ाव की ओर बढ़ते हैं। और ये क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर है <clears throat> क्वेश्चन नंबर है आपका फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपके स्क्रीन पे ये है। कहता है भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? ऑप्शन ए जो है तापक्रम घटाकर, ऑप्शन बी जो है तापक्रम बढ़ाकर, ऑप्शन सी जो है दाब घटाकर, ऑप्शन डी है आपके सामने सतह क्षेत्रफल घटाकर। यानी कि आपका पहला ऑप्शन जो दिया हुआ है ये है आपका डिक्रीज इन टेम्परेचर, बी जो है इंक्रीज इन टेम्परेचर। और चलिए तो बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोग को करनी है, ठीक है। तो चलिए, कहता है which of following increases the rate of physical adsorption, ठीक है। तो बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। आप लोग फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करें। मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो है करना शुरू कर दिए हैं। अब बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का आंसर कुछ बच्चे बी दे रहे हैं, कुछ बच्चे ए पे जा रहे हैं, यानी आप लोग का कॉन्फिडेंस अभी नहीं आया है, ठीक है। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन में आप लोग के साथ आंसर बताना चाहूँगा कि भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है, तो तापक्रम घटाकर, यानी कि डिक्रीजेज इन टेम्परेचर।
चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे। Question number five, question number five देखिए क्या है आपके सामने। देखिए ये जो है हमारा क्वेश्चन जो है वेग स्थिरांक का के का मान निर्भर करता है, आपको बतानी है। ऑप्शन ए जो है प्रतिकारकों की सांद्रता पर, बी जो है प्रतिफलों की सांद्रता पर, सी जो है आयतन पर और डी जो है तापक्रम पर। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, the value of velocity constant, वेग स्थिरांक of reaction depends on, option A जो है दिया हुआ है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंस, बी है कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स, सी जो है वॉल्यूम, डी आपका है टेम्परेचर। मैं इस क्वेश्चन में आप लोग को वेट करना चाहूँगा टेन सेकेंड, और इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन अपने धमाके अंदाज में दीजिए आप लोग, ठीक है। चलिए मैं देखना चाहता हूँ कि बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर क्या करते हैं। और ये क्वेश्चन मुझे वी वी आई लग रहा है एग्जाम के पॉइंट ऑफ दृष्टिकोण से। चलिए बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का ऑप्शन जो है कुछ बच्चे बी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी, कुछ बच्चे, और इस बार पहली बार कुछ बच्चे जो है इस क्वेश्चन का आंसर डी कर रहे हैं। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि आपका वेग स्थिरांक का मान जो है निर्भर करता है तापक्रम पर, यानी कि टेम्परेचर पर डिपेंड करता है के का मान। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका जो है question number six, question number six जो है आपका है, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपकी बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के लिए। कहता है बताइए लोहा एक क्या है, अचुंबकीय पदार्थ है कि बी प्रतिचुंबकीय पदार्थ है, सी फेरोचुंबकीय पदार्थ है और डी फेरी चुंबकीय पदार्थ है। यानी आयरन इज ए ऑप्शन है पारामैग्नेटिक सब्सटेंस, बी जो है डाईमैग्नेटिक सब्सटेंस, सी जो है फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस और डी जो है फेरी मैग्नेटिक सब्सटेंस। आपको इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है कि लोहा कौन सा पदार्थ है, अचुंबकीय है कि प्रतिचुंबकीय है कि फेरोचुंबकीय है कि फेरी चुंबकीय पदार्थ है। चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताइए, फिर मैं आप लोग का इस क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो आप लोग बताइए, अचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, फेरोचुंबकीय और फेरी चुंबकीय पदार्थ का अध्ययन किए होंगे आप लोग। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना हूँ, बताना चाहूँगा कि ऑप्शन नंबर सी यानी फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस है, ये फेरोचुंबकीय पदार्थ है लोहा जी। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे और ये क्वेश्चन आपका जो है आपको बतानी है, इस क्वेश्चन का आंसर आपके सामने स्क्रीन पे ये है। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है अरहेनियस का समीकरण आपको बतानी है, ये काफ़ी फेमस इक्वेशन है आपकी CHRISTRY में, ठीक है। तो ज़रा फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है कि अरहेनियस समीकरण है क्या।
ऑप्शन है के पहला ऑप्शन ए है के बराबर A into E to the power minus E A by R T, B जो है के बराबर E to the power minus E A by R T, C जो है के बराबर A into E to the power E A by R T और सी जो है के बराबर E to the power E into A by R T. Option आपको करनी है, फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कीजिए, चूँकि ये क्वेश्चन मुझे भी भी आई लग रहा है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कीजिए आप लोग, मैं देखना चाहूँगा कि आप लोग अरहेनियस इक्वेशन पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं। चलिए मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चों का आंसर जो है ए ऑप्शन के साथ शुरू हुआ है और देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ए कर रहे हैं, यानी कि मैं आप ही लोग के साथ जाना चाहता हूँ। इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो होगा ऑप्शन नंबर ए होगा और वह क्या होगा, के बराबर A into E to the power minus E A by R T होगा। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन जो है ना, अगला क्वेश्चन जो है आपका फिजिकल CHRIMISTRY से लिया गया है। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने क्या है, ये फिजिकल CHRIMISTRY से लिया गया क्वेश्चन और काफ़ी जो है इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहता निम्नलिखित में से कौन कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है। पहला ऑप्शन बाष्प दाब, बी जो है परासरण दाब, डी जो है क्वथनांक में उन्नयन और डी जो है यह है टिभांक में अवनमन। यानी क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए कहता है which of following is not a colligative property. Option A जो है वेपर प्रेशर, बी जो है ऑस्मोटिक प्रेशर, डी जो है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट और डी जो है free depression is freezing point. तो बताइए इस क्वेश्चन में आप लोग का वेट करना चाहूँगा कि आपका ये हमारा कौन सा इसमें कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है। चलिए बहुत सारे बच्चे जो है आंसर करना शुरू कर दिए हैं, कुछ बच्चे ए कर रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं और थर्टी से फोर्टी परसेंट बच्चे जो हैं ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन में बताना चाहूँगा कि बाष्प दाब यानी वेपर प्रेशर जो है कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है, आपका कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है। तो चलिए मैं ऑप्शन नंबर आपके ए के साथ जाना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर और, ये क्वेश्चन नंबर नाइन जो है ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहता है विद्युत अपघटन का उपयोग कहाँ होता है। ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि विद्युत अपघटन का दो प्रमुख उपयोग लिखें, लेकिन ये OBJECTIVE क्वेश्चन है आपके सामने। पहला जो है विद्युत शोधन में, बी जो है विद्युत लेपन में और सी जो है विद्युत शोधन और विद्युत लेपन दोनों में, और डी नन ऑफ these है। यानी कहता है electrolysis is used in electrofining, electroplating, और सी जो है both A and B, D जो है नन ऑफ these. बताने इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपका बोर्ड मॉडल साबित हो, होना होगा आपका आने वाली बोर्ड परीक्षा के लिए। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना चाहूँगा, लेकिन थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ आप लोग का। मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है क्वेश्चन का आंसर जो है आपका करना शुरू कर दिए हैं। बहुत सारे बच्चे जो है बी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे ए भी कर रहे हैं और कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं। मैं बताना चाहूँगा इस क्वेश्चन का कि नाइन क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखिए अगला क्वेश्चन क्या है आपका। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हमें लग रहा है। कहता है दस नंबर क्वेश्चन, जल में साबुन की कोलाइडी कण होते हैं। जल में साबुन की कोलाइडी कण होते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है ऋणावेशित, बी जो है अनावेशित, सी जो है धनावेशित और डी जो है ऋणावेशित और धनावेशित दोनों है। यानी कहता है colloidal particles of soap in water is, option A जो है निगेटिवली चार्ज, बी जो है न्यूट्रल, सी जो है पॉजिटिवली चार्ज और D negative and positively charge दोनों है। अब बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा कि जल में साबुन के कोलाइडी कण होते हैं, यानी कि कोलाइडल पार्टिकल्स होते हैं सोप का, बताइए ऋणावेशित होते हैं कि धनावेशित होते हैं कि अनावेशित होते हैं कि दोनों होते हैं। तो इस क्वेश्चन में आप लोग का वेट करना चाहूँगा क्वेश्चन नंबर टेन, और ये धमाकेदार क्वेश्चन साबित हो सकता है आपके आने वाली बोर्ड परीक्षा के लिए। तो चलिए बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टेन, मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ए से शुरू किए हैं, कुछ बी भी कर रहे हैं, कुछ सी भी कर रहे हैं। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ऑप्शन नंबर ए होगा। यानी जल में साबुन के कोलाइडी कण जो होते हैं ये हमारा जो है निगेटिवली चार्ज होता है, ऋणावेशित होता है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे। Question number eleven, question number eleven देखिए आपके सामने क्या है। Question number eleven, question number eleven जो है आपके सामने देखिए कहता है कि दूध है, ऑप्शन नंबर आपका ए और बी इसमें दिया हुआ है। चलिए हम देखते हैं, सी आपका इस प्रकार से है, इंग्लिश में ही देख लेते हैं। कहता है कि मिल्क is क्या है बताइए, water, dispersion of fats in oil, B जो है dispersion of fats in water, और सी जो है dispersion of water in fat, और डी जो है dispersion of water in oil. आपको बतानी है कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा।
कि दूध जो है वसाओं में जल का डिस्पर्सन है कि तेल में जल का डिस्पर्सन है, बताइए आप लोग कि तेल में वसा का डिस्पर्सन है, ठीक है, कि जल में वसा का डिस्पर्सन है, बताइए फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि आपका ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और ये अगला क्वेश्चन जो है ये भी आपका काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लग रहा है। और देखिए, देखिए क्या कहता है, सी एच आई थ्री एक प्रतिरोधी प्रभाव है, यानी कि antiseptic action of C H I three का पूछ रहा है कि क्या होगा, बताइए, ठीक है। आपका ऑप्शन ए जो है सी एच आई थ्री के कारण, बी जो है मुक्त आयोडीन के कारण, और सी जो है आयोडीन आयनों के कारण, और डी जो है आयोडीन और सी एच आई थ्री दोनों के कारण। चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोग कीजिए कि सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव क्या है, यानी एंटीसेप्टिक एक्शन पूछ रहा है कि सी एच आई थ्री का एंटीसेप्टिक एक्शन क्या है, बताइए फटाफट आप लोग। चलिए मैं इस क्वेश्चन में आप लोग का सॉल्यूशन का वेट करना चाहूँगा कि क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोग क्या करते हैं। तो बहुत सारे बच्चे जो है, कुछ बच्चे ए भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे डी भी कर रहे हैं। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना चाहूँगा कि मुक्त आयोडीन के कारण सी एच आई थ्री जो है एंटीसेप्टिक एक्शन का कार्य करता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन जो है आपका, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है निम्नलिखित में से कौन एक सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड है, आपको बतानी है। ऑप्शन नंबर ए जो है आइसोब्यूटाइल क्लोराइड, बी जो है आइसोपेंटाइल क्लोराइड, सी जो है नियोपेंटाइल क्लोराइड और डी जो है आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। बताइए इस क्वेश्चन का कि आपका निम्नलिखित में से कौन सा सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड है, यानी कि आपका बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है आपकी बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के लिए, तो फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कीजिए। मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो हैं इसका जो है ऑप्शन कुछ बच्चे बी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी, कुछ बच्चे, और इस बार इस क्वेश्चन का आंसर डी भी कर रहे हैं। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि ऑप्शन नंबर डी यानी कि आइसोप्रोपाइल क्लोराइड जो है सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड का एक एग्जाम्पल है।
चलिए हम बढ़ते हैं अब आपका क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। कहता है C F two C L two उपयोग होता है ऑप्शन नंबर ए प्रतिरोधी के रूप में, बी जो है कीटनाशी के रूप में, सी जो है पीड़ाहारी के रूप में और डी जो है प्रशीतक के रूप में। यानी कहता है C F two C L T is used as A या option N. Option number A जो है एंटीसेप्टिक, बी जो है इंसेक्टिसाइड और सी जो है एनाल्जेसिक और डी जो है रेफ्रिजेंट। बताइए इस क्वेश्चन में आप लोगों को वेट करना चाहूँगा, क्वेश्चन नंबर 14 का सॉल्यूशन क्या होगा। फटाफट इस क्वेश्चन का जवाब देना है कि C F two C L two का उपयोग यूज्ड किसके रूप में होता है, एंटीसेप्टिक के रूप में होता है कि आपका इंसेक्टिसाइड के रूप में होता है कि एनाल्जेसिक के रूप में होता है कि रेफ्रिजेंट के रूप में होता है। चलिए बहुत सारे बच्चे जो है ऑप्शन, कुछ बच्चे बी सी डी भी कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा क्वेश्चन नंबर 14 का कि C F two C L two जो है ये प्रशीतक के रूप में यानी कि रेफ्रिजरेंट के रूप में कार्य करता है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे और ये आपका अगला क्वेश्चन जो है ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहता है एल्काइल हैलाइड को एल्कोहल में बदला जाता है किस विधि के द्वारा। ऑप्शन ए जो है एलिमिनेशन के द्वारा, बी जो है डीहाइड्रोजनेशन के द्वारा, सी जो है एडिशन के द्वारा और डी जो है सब्स्टिट्यूशन के द्वारा। बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। एल्काइल हैलाइड को एल्कोहल में परिवर्तित करना है, ये किसके द्वारा होता है। मैं इस क्वेश्चन में आप लोग का सॉल्यूशन देखना चाहता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या करते हो। क्वेश्चन नंबर 15 ये काफ़ी धमाकेदार क्वेश्चन है जी कि एल्काइल हैलाइड को एल्कोहल में कैसे बदला जाता है। देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो है आपका ए भी कर रहे हैं, बी भी कर रहे हैं, सी भी कर रहे हैं और डी भी कर रहे हैं। चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं बताना चाहूँगा कि सब्स्टिट्यूशन के द्वारा होता है। अब देखिए ये जो है आपका मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है जी, आपका ये जो है मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 16 कहता ल्यूकस परीक्षण का उपयोग होता है ऑप्शन नंबर ए एमिनो के विभेद में, बी जो है ईथरो के विभेद में और सी जो है एल्कोहलों के विभेद में और डी जो है एल्काइल हैलाइड के विभेद में। बताइए इस क्वेश्चन ये आपका इस बार वीवीआई क्वेश्चन साबित होने वाला है, ये क्वेश्चन नंबर 16। फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कीजिए, चूँकि आप लोग पढ़े होंगे एमीन चैप्टर पढ़े होंगे, ईथर चैप्टर पढ़े होंगे, एल्काइल हैलाइड चैप्टर पढ़े होंगे, एल्कोहल चैप्टर का अध्ययन किए होंगे।
तो मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं, कुछ अब जो है कुछ बच्चे बी भी कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर बच्चे जो है ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं कि इसमें जो है प्राइमरी एल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल और टर्सरी एल्कोहल के के विभेद करने में इसका यूज किया जाता है। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि सोलह का क्वेश्चन ऑप्शन नंबर होगा सी। देखिए ये भी क्वेश्चन आपका जो है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से लिया गया है और ये सब क्वेश्चन जो है ना काफ़ी वी वी आई क्वेश्चन है जी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन कहता है फेलिंग परीक्षण किसके लिए होता है? ऑप्शन ए एस्टल्डिहाइड, बी जो है एसीटोन, सी जो है ईथर और डी जो है एमीन। बताइए कि फेलिंग परीक्षण यानी फेलिंग टेस्ट किसके लिए धनात्मक होता है, सॉरी किसके लिए धनात्मक होता है? Acetaldehyde, B acetone, C ether और डी एमीन। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर करना है आप लोग। इस क्वेश्चन में वेट करना चाहूँगा, आप लोग पढ़े होंगे फेलिंग टेस्ट यानी फेलिंग परीक्षण किसके लिए होता है और किसके लिए पॉजिटिव शो करता है। चलिए बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का आंसर जो है कुछ बच्चे ए भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे डी भी कर रहे हैं। चलिए मैं बताना चाहूँगा कि एस्टल्डिहाइड फेलिंग सॉल्यूशन जो है, वैसे फेलिंग टेस्ट जो है एस्टल्डिहाइड के लिए धनात्मक होता है। Question number eighteen, question number eighteen देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किसमें एल्डोल कंडेंसेशन यानी संघनन नहीं होगा? ऑप्शन ए जो है एस्टल्डिहाइड, बी जो है प्रोपिनल्डिहाइड, सी जो है बेंजल्डिहाइड और डी जो है ट्राई ड्यूटेरो एस्टल्डिहाइड। बतानी है कि किसमें एल्डोल कंडेंसेशन नहीं होगा जी। बताइए क्वेश्चन नंबर एटीन का सॉल्यूशन क्या होगा। फटाफट इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और काफ़ी आपका धमाकेदार साबित होगा आने वाली बोर्ड परीक्षा के लिए। चलिए मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है ऑप्शन बी भी कर रहे हैं, इस बार बहुत सारे बच्चे जो है ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं, यानी कि एल्डोल कंडेंसेशन जो होता है वो आपको बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड में क्या होता है कि अल्फा हाइड्रोजन एटम जो है ये एब्सेंट रहता है जी, ठीक है, एब्सेंट होता है, इसलिए इसमें एल्डोल कंडेंसेशन की क्रिया जो होती है नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर है आपका नाइनटीन, आप लोग पढ़े होंगे कार्बोहाइड्रेट चैप्टर, इसका लॉन्ग क्वेश्चन भी पढ़ना है। तो बताइए कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या है? ऑप्शन नंबर ए है C X H two O Y, B जो है C X H two Y, C जो है C O X H two Y और डी जो है सी ओ टू और एक्स और एच टू वाई। बताइए इस जनरल फार्मूला ऑफ कार्बोहाइड्रेट क्या होगा, ये बताइए कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा फटाफट।
कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या होगा जी? चलिए मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे इसमें जो है ना, बहुत सारे बच्चे ए भी कर रहे हैं, बी भी कर रहे हैं, सी भी कर रहे हैं। चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ऑप्शन नंबर ए होगा जी। देखिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने क्या है, कहता है ग्लूकोज की वलय संरचना में कायरल कार्बन परमाणु की संख्या क्या है? The number of chiral carbon atom in cyclic structure of glucose. Option A जो है दो है, बी जो है थ्री है, सी जो है फोर है, डी जो है फाइव। यानी कायरल नंबर ऑफ, यानी कायरल नंबर ऑफ एटम पूछ रहा है कि कार्बन के कायरल नंबर ऑफ एटम की संख्या क्या होगी। साइक्लिक स्ट्रक्चर है ग्लूकोज का। बताइए इस क्वेश्चन में आप लोग का वेट करना चाहूँगा। क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस का सॉल्यूशन आप लोग क्या करते हो? मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है सी भी कर रहे हैं, अब जो है ए भी आना शुरू हो गया है। अब तो बताइए, मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहूँगा, यानी फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर आपका जो है ये ट्वेंटी वन कहता है किस तत्व के ग्रुप तत्, किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है? पी ब्लॉक, बी जो है एस ब्लॉक, सी जो है डी ब्लॉक और एफ जो है एफ यानी कि डी जो है एफ ब्लॉक दिया हुआ है। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है आप लोग के लिए, आप लोग पढ़े होंगे ट्रांजिशन मेटल कि कौन सा होगा। चलिए बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ऑप्शन नंबर डी कर रहे हैं, मोर देन नाइन्टी परसेंट बच्चे जो है ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन का यानी कि डी ब्लॉक जो होता है ये ट्रांजिशन एलिमेंट होता है। चलिए question number twenty two, question number twenty two भी जो है आपका यही बहुत इजी क्वेश्चन है। कहता है सोडियम आवर्त सारणी में किस ग्रुप का सदस्य है? आप लोग पढ़े होंगे, ये फर्स्ट ए ग्रुप है कि पढ़े हैं कि सेकेंड ए ग्रुप है कि आपका डी सी जो है फोर ए है कि डी नन ऑफ दीज है। बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा, फटाफट बतानी है। सोडियम, मैं देख रहा हूँ बच्चे लोग का ऑप्शन क्वेश्चन का देखने के साथ ही आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं, तो मैं ही बताना चाहता हूँ कि ऑप्शन नंबर ए ही होगा, ये ग्रुप ए का एलिमेंट होगा। आप लोग पढ़े होंगे आवर्त सारणी में सोडियम का, कैल्शियम का, मैग्नीशियम का आप लोग अध्ययन किए होंगे, ठीक है।
आप लोग पढ़े होंगे, इसके लिए होता है हाय एलिना करब रब से फरियाद, इसमें सारा फर्स्ट एलिमेंट आ जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और ये काफ़ी वी वी आई क्वेश्चन साबित होने वाला है जी। क्वेश्चन नंबर 23 कहता है एक्स ई एफ फोर का आकार होता है, ऑप्शन नंबर ए चतुष्फलकीय, बी जो है स्क्वायर प्लेनर, सी जो है पिरामिडल और डी जो है लीनियर। बताइए एक्स ई फोर का आकार कैसा होता है? टेट्राहेड्रल होता है या स्क्वायर प्लेनर होता है कि पिरामिडल होता है कि लीनियर होता है? ये आपका काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आप लोग को वेट करना चाहता हूँ कि 23 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन आप लोग क्या करते हो। तो बहुत सारे बच्चे जो है ना आंसर आना शुरू भी हो गया है। कुछ बच्चे जो है ऑप्शन नंबर सी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे इस बार बी भी कर रहे हैं। ज़्यादा बच्चे जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बी की ओर फोकस कर रहे हैं। तो मैं बताना चाहूँगा कि एक्स ई एफ फोर का जो आकार होता है स्क्वायर प्लेनर होता है जी। चलिए अब क्वेश्चन जो है 24, क्वेश्चन 24 का निम्नलिखित में कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है, यानी कि फ्री अवस्था में पाया जाता है। 24 नंबर क्वेश्चन जो है आपका ऑप्शन ये है आपके सामने। क्या कहता है क्वेश्चन जरा देखिए फिर से। कहता है कि which of which one of the following elements is found in free state in nature. Option A sodium, B है लोहा, सी है जिंक और डी है सोना। बताइए कि कौन सा मेटल जो है आपका ये फ्री अवस्था में पाया जाता है, सोडियम है कि लोहा है कि जिंक है कि सोना है। बताना इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन है क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 24 है ये। क्वेश्चन नंबर 24 मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है इस ऑप्शन का आंसर डी कर रहे हैं। मैं भी आंसर डी के साथ जाना चाहूँगा कि सोना होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 जो क्या कहता है कि निम्न में कौन क्षारीय भूमिज तत्व है। ऑप्शन ए जो है कार्बन, बी जो है कैल्शियम, सी जो है जिंक और डी है लोहा। कहता है which, which one of the following is an alkali earth metal, carbon, calcium, zinc की लोहा, आयरन। बताइए इस क्वेश्चन में वेट करना चाहूँगा कौन सा आपका तत्व है जो क्षारीय भूमिज तत्व है, बताइए आप लोग। चलिए बहुत सारे बच्चे जो है इसका ऑप्शन जो है करना शुरू भी कर दिए हैं, ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं। तो ब-, आपका कैल्शियम जो होता है ये क्षारीय भूमिज तत्व होता है।
चलिए मैं अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहूँगा और ये क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है। कहता है निम्नलिखित में कौन सा धातु साधारण तापक्रम पर द्रव होता है, यानी which one of the metal is liquid at normal temperature, यानी सामान्य तापक्रम पर कौन सा धातु द्रव होता है। ऑप्शन ए जो है जिंक, बी है पारा, सी है सोडियम और डी है जल। बताइए इस क्वेश्चन में आप लोग को वेट करना चाहूँगा। 26 नंबर क्वेश्चन जो है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लग रहा है हमें। कौन सा धातु साधारण तप ताप पर तापक्रम पर द्रव होता है? जिंक, पारा, सोडियम और जल। मैं इस क्वेश्चन का ऑप्शन देखना चाहता हूँ कि आप लोग क्या करते हो। तो बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी से शुरू किए हैं कि पारा जो होता है यानी कि मरकरी जो होता है ये साधारण ताप पर द्रव होता है। चलिए ऑप्शन नंबर बी ही करेक्ट होगा। अब आपका है क्वेश्चन नंबर 27, देखिए है ना, इस क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर 27 नंबर का क्या कहता है क्वेश्चन। कहता है O H C H two C H two O H का I P S C name लिखना है। कहता है पहला ऑप्शन है एथिलीन ग्लाइकोल और बी जो है एथिन वन टू ग्लाइकोल और सी जो है एथिल वन टू डाइओल और डी जो है एथिलीन डाइओल। बताइए इस क्वेश्चन का आप लोग I U P S C name पढ़े होंगे और उसमें भी आपका ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। बताइए इस एल्कोहलिक ग्रुप में है। क्वेश्चन में वेट करना चाहूँगा आप लोग का। क्वेश्चन नंबर 27 बताइए इस ऑप्शन का सॉल्यूशन क्या होगा। I U P S C name लिखना है, जनरल नेम व्यापारिक नाम नहीं लिखना है। चलिए बहुत सारे बच्चे जो है इसका आंसर कुछ बच्चे जो है सी भी कर रहे हैं और ज़्यादातर बच्चे जो है बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। तो देखिए ये जो है ना इथेन वन टू डायोल होता है जी। अब देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 28, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहता है प्रतिरक्षी शॉल होते हैं यानी प्रोटेक्टिव सोल्स आर. पहला जो है विलायक स्नेही, बी जो है विलायक रोधी और सी जो है विलायक स्नेही और विलायक रोधी दोनों है, डी नन ऑफ these है। बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। प्रोटेक्टिव सोल्स क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताना चाहूँगा कि 28 का आपका जो है ये ऑप्शन नंबर ए है, विलायक स्नेही है जी। तो आज आपके सामने मैं CHEMISTRY का OBJECTIVE लेकर आया था और इसका सॉल्यूशन किया, ठीक है। इसी तरह से आप लोग के साथ पर डे हम लोग जुड़े रहेंगे, ठीक है। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक।